Hello friends, welcome to Java tutorial series. Dear friends, आज के इस लेक्चर में हम बात करने वाले हैं upcasting क्या है। upcasting का जो कॉन्सेप्ट होता है ये inheritance के कॉन्सेप्ट में आता है। अगर आपको inheritance के बारे में नहीं पता है तो प्रीवियस लेक्चर्स में मैंने inheritance के ऊपर वीडियोस बनाए हैं, अगर आप उन्हें वॉच करते हैं तो डेफिनेटली आपको inheritance भी बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। तो डियर फ्रेंड्स, मैं हूं यश और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल codeash से स्टार्ट करते हैं आज का ये लेक्चर। जैसा कि मैंने आपसे कहा कि आज के इस लेक्चर में हम बात करने वाले हैं upcasting क्या है। बहुत ही आसान है। जब parent class के refrence variable में हम चाइल्ड क्लास का object रखते हैं तो यह process upcasting कहलाती है। इस process में हम जिसका refrence है उसके मेथड को ही call कर सकते हैं, चाइल्ड क्लास के methods को call हम नहीं कर पाएंगे। इसको एक एग्जाम्पल के बेसिस पे समझने की कोशिश करते हैं। जहाँ पर दो क्लासेस हैं, एक parent class है और एक चाइल्ड क्लास है, और दोनों के बीच में inheritance का रिलेशन है। अब तक आप क्या कर रहे थे कि जिस क्लास का object बना रहे थे उस क्लास के object को उसी क्लास के रेफरेंस में आप रख रहे थे। अब यहाँ पर क्या हो रहा है कि आप चाइल्ड क्लास का object बना रहे हो और उस object को आप parent class के रेफरेंस में रख रहे हो, तो ये process upcasting कहलाता है। अब इसको बेटर तरीके से हम समझ सकते हैं एक लाइव एग्जाम्पल के बेसिस पे। तो हम एक प्रोग्राम बनाकर समझते हैं। तो यहाँ पर मैंने अपना इक्लिप्स आईडी ओपन कर लिया है और यहाँ पर एक प्रोजेक्ट क्रिएट किया है मैंने upcasting example, और यहाँ पर मैं प्रोग्राम बनाना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पर एक क्लास क्रिएट करूँगा। क्लास का नेम मैं कुछ भी रख सकता हूँ। मैंने यहाँ पर माई मेन रखा। फिनिश बटन पे क्लिक करूँगा। ये जो क्लास आप देख रहे हैं ये हमारी मेन क्लास है और इसके इनसाइड हमारी मेन मेथड रहेगी। तो मैं यहाँ पर अपना मेन मेथड बना लेता हूँ। ये मैंने बना लिया है। जैसा कि अभी इससे पहले मैंने डिस्कस किया था कि upcasting का जो कॉन्सेप्ट होता है उसमें inheritance का रिलेशन होना चाहिए। तो मैं यहाँ पर सिंगल लेवल inheritance का एक रिलेशन बनाकर आपको बताता हूँ। एक क्लास मैं बना रहा हूँ यहाँ पर पेरेंट नेम से और एक दूसरी क्लास बना रहा हूँ मैं यहाँ पर चाइल्ड नेम से, और दोनों क्लासेस के बीच में मैं रिलेशन शो कर रहा हूँ यहाँ पर inheritance का।
ये इस तरीके से। अब देखिए दो क्लासेस है, दोनों क्लासेस के बीच में inheritance का रिलेशन है। अब मुझे upcasting को समझना है, तो upcasting को समझने के लिए क्या करना पड़ेगा कि ये जो हमारी मेन मेथड है इसके इनसाइड मुझे object बनाना है चाइल्ड का, इस तरीके से। तो मैंने यहाँ चाइल्ड का object बनाया। Object कैसे बनाते हैं आप जानते ही हैं, जब आप न्यू कीवर्ड लिखते हैं तो डायनेमिक मेमोरी एलोकेशन होता है, उसके बाद क्लास का नेम देते हैं और फिर उस क्लास का कंस्ट्रक्टर बना देते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर object बन जाता है और object बनने से डायनेमिक मेमोरी एलोकेशन होता है इस क्लास के लिए। अब ये मेमोरी यानी कि ये object मैं देना चाहता हूँ parent class के refrence variable को। तो मैं यहाँ पर parent class का नेम रखता हूँ और उसके बाद एक refrence variable बना देता हूँ और इसमें इस object को मैं असाइन कर देता हूँ। तो ये जो process आप देख रहे हैं यहाँ पर कि चाइल्ड क्लास का object है और उस object को आप parent class के refrence variable में रख रहे हैं, तो ये process upcasting कहलाता है। मैं लिख भी देता हूँ यहाँ पर upcasting इस तरीके से। अब इस process से होता क्या है, इस process से ये होगा कि जिसका refrence होगा केवल उसके ही मेंबर आप एक्सेस कर पाएंगे, यानी कि जिसका refrence होगा उसके ही methods या वेरिएबल को आप कॉल कर सकते हैं। चाइल्ड क्लास के methods या वेरिएबल, या यूँ कहें कि चाइल्ड क्लास के मेंबर को आप एक्सेस नहीं कर पाएंगे इस refrence से। ये upcasting का कॉन्सेप्ट कहता है। तो चलिए मैं parent class के इनसाइड मेथड बना देता हूँ। मैंने यहाँ पर शो नेम का मेथड बनाया है और मैं प्रिंट करवा देता हूँ यहाँ पर पेरेंट इस तरीके से। ये मैंने यहाँ पर पेरेंट को प्रिंट करवा दिया है और इसी तरीके से चाइल्ड क्लास के इनसाइड मैं मेथड बना देता हूँ वाव नेम से। किसी भी नेम से आप मेथड बना सकते हैं, बस आइडेंटिफायर के रूल्स को आपको फॉलो करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पर प्रिंट करवा देता हूँ चाइल्ड इस तरीके से। चलिए इस process को समझने की कोशिश करते हैं। मैंने ये कहा कि parent class के refrence से केवल parent class के मेथड ही कॉल हो पाएंगे, तो मैं parent class के refrence variable से मैं यहाँ पर शो को कॉल करके चेक करता हूँ। मैं यहाँ पर शो को कॉल करके चेक करता हूँ। मैंने यहाँ शो को कॉल किया और यहाँ रन करके चेक किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आउटपुट हमें मिला पेरेंट। इसका मतलब ये है कि parent class के refrence variable से parent class के मेथड तो हम कॉल कर पा रहे हैं या यूँ कहें कि एक्सेस कर पा रहे हैं। अब इससे क्या नहीं होता है, इस refrence variable से आप चाइल्ड क्लास के मेथड को कॉल नहीं कर सकते। मैं यहाँ से वाव को कॉल करके चेक करूँगा यहाँ पर, तो देखिए हमारा आईडी ही हमें यहाँ पर एरर शो करके दे रहा है और आप यहाँ पढ़ सकते हैं कि the method wow is undefined for the type parent, यानी कि parent class के लिए ये जो वाव नेम की मेथड है ये अनडिफाइंड है। आप चाहें तो रन करके भी चेक कर सकते हैं। यहाँ पर मैं रन करके आपको बताता हूँ, process करते हैं इसको और देख सक-, देख सकते हैं आप कि यहाँ पर माई मेन नेम की जो क्लास है उसमें लाइन नंबर 17 पर एरर है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर ये। तो डियर फ्रेंड्स, आज के इस लेक्चर की इनसाइट हमने upcasting के ऊपर एक प्रोग्राम बनाकर समझा। I hope कि आपको ये लेक्चर बहुत अच्छे समझ में आया होगा, आपको upcasting का कॉन्सेप्ट भी समझ में आया होगा। अगर आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे समझ में आया हो तो आप इसे अपने दोस्तों को शेयर कर सकते हैं, आप इस लेक्चर को लाइक भी कर सकते हैं। और भी कोई प्रॉब्लम्स वगैरह आती है आपको इस तरह के कॉन्सेप्ट बनाने में तो आप कमेंट में लिख सकते हैं, हम उस कमेंट को पढ़ेंगे और डेफिनेटली आपकी सारी प्रॉब्लम्स जो भी है उनको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय।